नमस्कार, पेश आज का News Point में हुआ विज्ञान प्रकाश। सबसे पहली बात जो हम करेंगे, देश में किसानों के लिए बहुत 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 मुश्किल समय है। इस बात को एकदम समझ के जान कर रखिए। मैंने हमेशा आपसे कहता हूं कि उनके मसलों को उठाता हूं, उनके मुद्दों को उठाता हूं। बहुत खराब समय है किसी भी किसान के लिए। बेमौसम बारिश सबसे ज्यादा तकलीफ दे सकती है। इन सब के बीच में किसानों के मसले को लेकर, भूमि अधिग्रहण को लेकर कांग्रेस बहुत तैयारी के मूड में नजर आ रही है। हम किसानों के मसले पर आएंगे और उस पर विस्तार से चर्चा करेंगे। बहुत गंभीर विषय है, जैसा कि मैं बार बार आपको कह रहा हूं, सरकार के पास कंटिजेंसी प्लान होना चाहिए। लेकिन इन सब के बीच सोनिया गांधी अमेठी जा रही है। अमेठी में जाकर ये कह रही है कि साहब राहुल गांधी भी आएंगे। कांग्रेस कोई नई तैयारियां कर रही है, इसके बारे में उमा शंकर सिंह को जानकारी है। उमा, हम आपसे बात करना चाहेंगे, क्या जानकारी मिल रही है आपको? उमा, सोनिया गांधी खुद अमेठी गई थी और वहां पर उन्होंने बताया था कि राहुल गांधी जल्दी होंगे आप लोगों के बीच।
जी देखिए, आज कांग्रेस पार्टी के दफ्तर में महासचिवों की एक बैठक हुई जिसमें कई राज्यों के सीएलपी को भी बुलाया गया था और वहां पे ये फैसला लिया गया है कि 19 अप्रैल को दिल्ली के रामलीला मैदान में एक बहुत बड़ी किसानों की रैली होगी भूमि अधिग्रहण बिल के खिलाफ, कानून के खिलाफ जो सरकार जिस तरह के बदलाव करना चाह रही है, और उसका नेतृत्व सोनिया गांधी करेंगी। जहां तक बात उसमें राहुल गांधी के शामिल होने की उठी तो कांग्रेस के महासचिव दिग्विजय सिंह का कहना है कि इसमें पार्टी के तमाम सीनियर लीडर्स जो हैं वो शामिल होंगे और राहुल गांधी जो हैं वो सीनियर लीडर्स में शामिल हैं। जाहिर सी बात है कि पार्टी अभी भी इस पर गोलमोल रुख बयां कर रही है और साफ तौर पे नहीं कह रही है।
लेकिन उमा, ऐसा क्यों हो रहा है कि एक राहुल गांधी कहाँ हैं, कब आएंगे? ये मतलब बहुत बड़ी बड़ी समस्याओं से इस वक्त हम गुजर रहे हैं। ये इतना बड़ा, मैं क्या बोलूं, मतलब इतना बड़ा पेचीदगी का विषय क्यों है भाई?
जी देखिए, वो इसलिए है कि जिस तरह से कांग्रेस पार्टी की हार हुई और जिस तरह से 44 सीटों पे लोकसभा में वो सिमट कर रह गई, कई राज्यों में उसका पत्ता साफ हो गया और जिस तरह से राहुल गांधी की अगुवाई में उनके नेतृत्व में पार्टी को आगे बढ़ाने की बात की गई, लेकिन उस बीच में ही राहुल गांधी एक लंबी छुट्टी पर चले जाते हैं। अब बजट का जो सत्र का जो पहला हिस्सा है उसमें वो शामिल नहीं होते हैं, तो एक कौतूहल जो है वो पैदा हुआ। वो न सिर्फ कांग्रेस पार्टी के कार्यकर्ताओं में पैदा हुआ, बड़े बड़े नेताओं में भी पैदा हुआ और जाहिर सी बात है कि मीडिया में भी इस बात को लेकर कौतूहल है कि आखिरकार राहुल गांधी गए कहाँ। करीब सवा महीना हो गया और लोगों को अब तक कानो कान पता नहीं चल पाया है कि राहुल गांधी आखिर है कहाँ और क्या कर रहे हैं। तो एक दिलचस्पी की बात है लोगों की उसमें। और कांग्रेस पार्टी के कई जो नेता हैं वो निजी बातचीत में इतना तो बोलते ही हैं कि राहुल गांधी रहते हुए जितना खबरों में नहीं रहते थे उतना आ, वो छुट्टी पर जाकर उससे ज्यादा खबरों में बने हुए। तो कहीं ना कहीं कांग्रेस को भी लगता है कि वो मीडिया में जगह मिलनी चाहिए थी वो मिल रही है और वो इस तरह से भी चीजों को देखने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन जहां तक पार्टी नेतृत्व का सवाल है,
ठीक है, न रहते हुए ज्यादा राहुल गांधी खबरों में बने उमा आपके हिसाब से?
जी बिल्कुल, जाहिर सी बात है कि पार्लियामेंट में जब वो शामिल होते थे जिन सेशन में, उन पे ये भी आरोप लगता था कि वो नहीं बोलते हैं, वो बहस में हिस्सा नहीं लेते, एक दो मौके पर ही वो पार्लियामेंट में बोले, उनकी अनु, उनकी जो उपस्थिति है वो 40 फीसदी के आसपास या 45 फीसदी के आसपास ही ठहरती है। तो इस तरह की खबरें कभी-कभी बनती थी, लेकिन जब से राहुल गांधी गायब हैं या छुट्टी पर हैं तब से हर दिन उनको लेकर एक चर्चा चलती है और अपोजिशन पार्टी के तौर पे शायद कांग्रेस को ये मुफीद लग रहा है कि ये चर्चा जो है वो बनी रहे। और खासतौर पे अब सोनिया गांधी ने जिस तरह से पूरे मोर्चे को अपने हाथ में लिया है।
ठीक है, ये मुफीद लग रहा है कांग्रेस को उमा आपके हिसाब से कि ये चर्चा, जी जी, ये चर्चा बनी रहे। अखिलेश प्रताप सिंह जी हमारे पास है, क्योंकि मसला किसानों का है, मसला बेमौसम बारिश का है, लेकिन साथ में मसला सोनिया गांधी जो है वो अमेठी पहुंचनी है। आप तो अमेठी का बड़ा ख्याल रखते हैं अखिलेश जी, ये कहाँ है राहुल गांधी? कुछ 19 अप्रैल वाली रैली में आएँगे राहुल गांधी?
इसके बारे में हमारे राष्ट्रीय महासचिव ने आपको बता ही दिया है।
हम्म अच्छा, आपको नहीं पता है ना, वो यही पूछ रहा था मैं।
जिसको कोई न ढूंढ पाता हो, किसको जिसको कोई भी न ढूंढ पाता हो उसको आप लोग ढूंढ लेते हैं।
हाँ
अब आप लोग भी हमसे पूछ रहे हैं।
नहीं नहीं, हम लोग तो नहीं ढूंढ पा रहे ना, हमारे ढूंढने से भी परे हैं।
तो लेकिन वो जल्द वो जल्द आएंगे, जल्द आएंगे।
देश के जिस भूमि अधिग्रहण और कानून और किसानों के लिए आप 19 को रैली करने वाले हैं, उसमें नेता आपका हो ना हो ये बड़ा गंभीर विषय है। तो इसलिए इसको इस लिहाज से मत लीजिए कि हम ढूंढ लेंगे और तुम ढूंढ लोगे, क्योंकि आप लोग उनको अपनी पार्टी का नेता मानते हैं।
अभी 19 तारीख में 19 दिन बाकी हैं। नहीं नहीं, 19 दिन बाकी हैं अभिज्ञान जी,
आप ही ढूंढे तो बेहतर है। जी जी
अभिज्ञान जी 19 दिन बाकी हैं।
हाँ,
अभी हम लोग को मायूस होने की बहुत आवश्यकता नहीं है।
नहीं नहीं, मायूस आप होजिए, मायूस हम मैं क्यों होने लगा?
19 दिन अभी बाकी हैं।
राहुल गांधी अगर नहीं है तो मेरे मायूस होने का कोई कारण नहीं। कांग्रेस पार्टी की ये समस्या है कि जब land bill पर कांग्रेस 19 तारीख को रैली कर रही है, बेमौसम बारिश से किसान किसान परेशान है, तो राहुल गांधी को हम ढूंढने चले जाएं, भाई तो कमाल की बात है।
हमारी कांग्रेस पार्टी, कांग्रेस पार्टी जो अपनी भूमिका है विपक्ष की या जनता के मुद्दों की, वो संसद से लेकर सड़क तक अपनी मजबूती से उठा रही है।
जी जी
नहीं नहीं, देखिए अभिज्ञान जी, जो भी हमारे देश की समस्याएं हैं, मुद्दे हैं, वो कांग्रेस पार्टी बखूबी और बड़ी मजबूती के साथ चाहे संसद हो चाहे सड़क को उठा रहे हैं और दमदारी से उठा रहे हैं।
हाँ
इस बात का रियलाइजेशन हर किसी को भी हो रहा है और हम अपनी भूमिका निभा रहे हैं।
हम्म
ऐसा नहीं है कि राहुल जी नहीं है तो वो हम अपनी जिम्मेदारी नहीं निभा पा रहे हैं, हमारी जिम्मेदारी हमारे नेतृत्व नहीं कर रहा है, ऐसी बात नहीं है।
हम्म
ठीक है, राहुल जी नहीं है, वो इजाजत लेके गए हैं, आ रहे हैं, जल्दी आ जाएंगे।
अच्छा, इजाजत लेके गए हैं, आ रहे हैं, जल्दी आ जाएंगे। अमूमन ऐसा होता है, नौकरी अगर कोई कर रहा हो, खैर वो तो बहुत उस स्थिति से ऊपर है कि कहीं कोई ना रहे थोड़े दिनों के लिए तो नौकरी पर सवाल उठ जाता है, लेकिन खैर वो नौकरी नहीं कर रहे, वो राहुल गांधी हैं वो तो। और अखिलेश जी बिल्कुल स्पष्ट कर दूं, मुझे कोई रुचि नहीं है ये ढूंढने या पता करने में कि राहुल गांधी कहाँ है। अगर आपकी पार्टी के किसी नेता को कभी भी पता हो इसके बारे में तो हमेशा आप आमंत्रित हैं उनके आने से पहले मेरे कार्यक्रम News Point में बताने के लिए कि राहुल गांधी यहाँ हैं। तो मसला इसलिए आप लोगों को लगा होगा कि अभिज्ञान प्रकाश ने बात तो शुरू की किसानों से और आ गए राहुल गांधी पर, क्योंकि ये दोनों तस्वीरें मेरे हिसाब से जुड़ी हुई हैं। वो इसलिए जुड़ी हुई हैं क्योंकि कांग्रेस भूमि अधिग्रहण को एक बड़े सियासी आंदोलन में तब्दील कर रही है। किसान मौजूदा स्थिति में उससे बड़ी समस्या से गुजर रहा है, क्योंकि बेमौसम बारिश जो होती है वो किन्हीं स्थितियों में, आलोक जी हमारे साथ मौजूद है, अगर वो 24 घंटे 48 घंटे से ज्यादा की हो जाए तो वो ज्यादा बड़ी समस्या बने। आलोक, मैं पहले पॉइंट से शुरू करूंगा कि बहुत आंकड़े हैं कि किस जगह पे राजस्थान में 45 लाख हेक्टेयर से ज्यादा का नुकसान है, उत्तर प्रदेश में 26 लाख हेक्टेयर का, हरियाणा में 18 लाख हेक्टेयर का, मध्य प्रदेश में साढ़े पांच लाख हेक्टेयर की बारिश की मार है, महाराष्ट्र में तकरीबन 4 लाख हेक्टेयर की मार है। ये क्या वाकई कोई पॉलिटिकल इश्यू बनना चाहिए? क्योंकि इन परिस्थितियों में किसानों को मिलना क्या चाहिए, मैं ये जानना चाहता हूं।
देखिए, इस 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 मुद्दे को अगर पॉलिटिकल बनाने से किसी को फ़ायदा नहीं होगा।
ठीक है, तो ये नहीं बनना चाहिए, मैं यही समझना चाह रहा हूं।
It is ये हाँ ये एक्चुअली बहुत ही ग्रेव इशू है, क्योंकि ये जो बेमौसम बारिश जो पिछले चार हफ्तों से हो रहा है, from time to time, from place to place, उसके कारण गेहूं का तकरीबन एक तिहाई गेहूं इफेक्ट हो गया है।
हाँ, हम्म। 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 हम्म हम्म।
लगता है कि दाल में पाँच प्रतिशत की कमी होगी जो आउटपुट होना तो उपज होना था।
हम्म।
इवन इन चना में भी लगभग पाँच परसेंट की कमी आएगी।
हम्म
तो हमें दाल और चना में तो चार मिलियन टन ज़्यादा हमें इंपोर्ट करना होगा।
चार मिलियन टन ज्यादा इंपोर्ट करना पड़ेगा।
जी अच्छा, गेहूं और चावल में कोई प्राइस राइज इसलिए नहीं होगा क्योंकि सेंट्रल पूल में जो एफसीआई जिसका कस्टोडियन है उसमें पर्याप्त मात्रा में है, लेकिन इसमें ज़रूर किसानों को नुकसान होगा।
ठीक है, हम्म। हम्म।
ऑलरेडी ये खबर आ रही है कि आलू एक रुपये किलो, ये it is already selling at one rupee kilo.
तो मेरा सीधा सवाल, मैं लिख रहा हूं आपकी बातों को आलोक जी, आप चेयरमैन रहे एफसीआई के, सीधा प्रश्न फिर मेरा दूसरा ये होगा, बाकी अनिल जैन, अखिलेश जी, प्रवीण झा के पास जाने से पहले, क्या महंगाई प्रभावित वातावरण बनेगा, क्या इन्फ्लेशनरी इंपैक्ट हो रहा है इसका?
जी देखिए, जो मेरा अनुमान है गेहूं और चावल में तो प्राइस राइज नहीं होगा क्योंकि देश में बहुत है।
हाँ, क्योंकि आपके पास पर्याप्त रिजर्व्स हैं, एफसीआई में बहुत है, ठीक है,
जी हाँ, एफसीआई में बहुत है, लेकिन आलू में, प्याज में, साग सब्जी में थोड़ा प्राइस राइज ज़रूर होगा जो अभी तक फोरसी नहीं किया जा रहा था।
हाँ। हाँ, और अगर ये बारिश ऐसे ही चलती रहती है तो
इस तो शायद और भी ज़्यादा होगा। तो इसलिए इसका एक ही विकल्प है जो कई कई ये ये एक्सपर्ट्स बोल रहे हैं कि हमें marketing of vegetables and fruits पर ज़्यादा जोर देना चाहिए।
hmm
वो अभी फ़िलहाल केवल मेट्रो सिटीज़ में सफल के थ्रू होता है।
ठीक है,
वो जब तक छोटे छोटे शहरों में नहीं होगा इस पर काबू रखना मुश्किल होगा।
हम्म ठीक है, इस पर काबू। प्रवीण झा, आप अभी ज्वाइन कर रहे हैं इस कार्यक्रम को, पुराना विषय हम लोग सालों से उठाते रहे। बहुत घबराहट होती है इस तरह की बारिश से, क्योंकि ये जैसे कहते हैं ना पैचेस में बारिश होती है, दो दिन तीन दिन की बारिश, फिर स्थिति बेहतर होती है, उसमें क्रॉप का नुकसान हो जाता है, फिर किसी को नहीं पता होता कि पांच या छह दिन बाद वापस ये बारिश आ जाए और फिर और नुकसान करके क्या इन्फ्लेशनरी इंपैक्ट हो सकता है। आलोक ने एक बड़ा रिलीफ दिया मुझे ये बताकर कि एफसीआई के गोडाउन में गेहूं और
चावल।
नहीं नहीं देखिए, नहीं अभी जैसे रबी का जो क्रॉप है उसमें तो मुख्यतः हम जैसे गेहूं की बात कर रहे हैं अभी, तो गेहूं के का भंडार तो है काफ़ी, और अगर उसका प्रबंधन बढ़िया से हो तो आप गेहूं को जरूर मैनेज कर सकते हैं।
चावल की समस्या नहीं है। जी जी
आ, लेकिन उसमें एक प्रश्न तो ये है कि आप प्रबंधन की जो हमारी व्यवस्था है कितनी दुरुस्त है।
हम्म हम्म
जहां तक महंगाई की बात है, मुझे लगता है कि बाकी जो और फैक्टर्स हैं वो वैसे भी जब इन्फ्लेशन हमारा बहुत ज़्यादा चल रहा था बारह तेरह पंद्रह परसेंट के आसपास भी, तो गेहूं की वजह से नहीं था, चावल की वजह से नहीं था, वो और जो बाकी सारी चीज़ें हैं, दलहन हो गया, तिलहन हो गया, शाक सब्जियां हो गई, और उन सब पे भारी मार ऑलरेडी काफ़ी स्पष्ट है।
हम्म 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 सही बात है, बिल्कुल सही बात है।
अगर आप देखें एक महीना पहले ही जब मार्च के शुरू में काफ़ी बारिश हुई थी तो हमने देखा था कि प्राइस राइज जो है वेजिटेबल्स में कई कई में तो दस रुपये पंद्रह रुपये एक वीक में प्राइस राइज हो गया था।
हम्म
और दिल्ली की मैं बात कर रहा हूँ, जहाँ की सफल है, जहाँ की मदर डेयरी है, इस सब तरह की व्यवस्थाएं आपके पास हैं।
हम्म हम्म हम्म
उसके बावजूद जो महानगर हैं अगर उसमें आप इस तरह की कीमतों में इजाफा देख रहे हैं तो उसका क्या प्रभाव होगा आप समझ ही सकते हैं। उसके साथ साथ ध्यान देने वाली बात यह है कि तेल की कीमत में अभी जो है फिर से उछाल आ रहा है, और तेल जैसा हम जानते हैं कि उसका जो एक यूनिवर्सल इंटरमीडियरी है तो उसकी जो समस्याएं होंगी, तो मिला जुला के मुझे लगता है कि अभी भी जो हम आकलन कर रहे हैं कि कितना नुकसान होगा, तो आप बड़ी फसल गेहूं को आप छोड़ दीजिए, बाकी का तो हमें अंदाज ही नहीं है।
हम्म हाँ, उसका तो सीधा प्रभाव होता है, सही बात है। हम्म वो अभी नहीं समझ में आ रहा है।
एक्सटेंट ऑफ द डैमेज जो है वो कितना है। और और आज भी जो बारिश हुई है उसके अलावा जब स्काई नेट के को, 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 को कर हम भरोसे का मान के चलें तो उसके हिसाब से तो एक तारीख को तेज बारिश होने वाली है।
हम्म जो सरल आंकड़े हैं हमारे सामने, उसका मैं अनिल जैन जी को पूरा वक्त दूंगा, वो भारतीय जनता पार्टी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं जो इस वक्त सरकार में। सरल आंकड़े बताते हैं कि कुल चौदह राज्यों में, जरा ध्यान से सुनिएगा इन बातों को, बेमौसम बारिश की मार रही है अभी तक के जो आंकड़े हैं। और जैसे प्रवीण झा कह रहे हैं बिल्कुल सही है, आप दोनों लोग एक्सपर्ट्स हैं, ये आंकड़े बढ़ भी सकते हैं, इसमें किसी का कोई नियंत्रण नहीं होता, ये तो सबसे बड़ी ताकत के नियंत्रण की बात है। 106 लाख हेक्टेयर की फसल बर्बाद हो चुकी है, 106 लाख से ज्यादा। तो ये तस्वीर बिल्कुल स्पष्ट है। अभी तक जो आंकड़े आ रहे हैं उसके हिसाब से सिर्फ गेहूँ की तिरालीस लाख हेक्टेयर की फसल बर्बाद हो चुकी है। हालाँकि आलोक जी ने एक बड़ा बड़ी राहत दी है News Point में यह कह के कि एफसीआई के पास गेहूँ और चावल पर्याप्त रिजर्व में है। बत्तीस हजार करोड़ का गेहूँ अभी तक बर्बाद हो चुका है, तकरीबन बत्तीस हजार करोड़ का। दलहन सरसों मिलाकर चालीस हजार करोड़ की फसल बर्बाद हो चुकी है, जिसकी तरफ प्रवीण झा इशारा कर रहे थे कि गेहूँ और चावल से आप का पैटर्न इन्फ्लेशनरी नहीं होता है। और रबी की कुल फसल 600 लाख हेक्टेयर में प्रभावित हो चुकी है, जिस पॉइंट पर प्रवीण झा आए थे। अनिल झा, अनिल जैन जी, सरकार का कंटिजेंसी प्लान इस स्थिति से निपटने का कोई कार्यक्रम जिसके बारे में आपको पता हो?
देखिए अभिज्ञान जी, इसमें कोई दो राय नहीं कि जो बेमौसम बारिश हुई है और जो ओलावृष्टि हुई है, इससे किसानों को बहुत नुकसान हुआ है।
हम्म हम्म
और जैसा कि आपने अपने आंकड़ों में भी बताया, कई चौदह राज्य इसके परेशान हैं।
हम्म
सबसे ज्यादा लॉस, सबसे ज्यादा नुकसान उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान और हरियाणा को हुआ है। अब केंद्र ने चारों राज्यों में, बल्कि चौदह राज्यों के लिए केंद्र ने टीम केंद्र के नुमाइंदे जा चुके हैं और केंद्र ने उसकी, हालाँकि ये गिरदावरी, इसका सर्वे लोकल स्तर पर स्थानीय सरकारें कराती हैं, उन सरकारों ने कराया है, क्योंकि ये ऑनगोइंग प्रोसेस है।
हम्म
एक बार नुकसान हुआ, फिर उसकी गिरदावरी हुई, फिर दोबारा हुआ, फिर उसकी गिरदावरी हुई, अभी कल फिर बारिश हो गई, फिर उसकी गिरदावरी होगी। ये थोड़ी सी इससे एक बार होकर फिर सर्वे हो जाए, फिर उसकी राहत राशि तय हो जाए और राहत राशि किसानों को मिल जाए तो उससे राहत मिलती है। लेकिन क्योंकि ये प्रोसेस ऐसी है कि ये किसी के हाथ में नहीं है, फिर भी केंद्र सरकार ने, आपको ध्यान है कि अभी 25 तारीख को प्रधानमंत्री,
हम्म। मैं समझ नहीं पा रहा हूं जब आप कह रहे हैं कि किसी के हाथ में नहीं है प्रोसेस, राज्यों की भूमिका है, लेकिन मैं समझ नहीं पा रहा हूं कि किसी के हाथ में क्यों नहीं है ये प्रोसेस। थोड़ा सा इसको जरा विस्तार से एक्सप्लेन करेंगे अनिल जी?
नहीं, ये हाथ में मेरा मतलब natural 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 calamities जो है, ये किसी के हाथ में नहीं है।
अच्छा, ठीक है, ठीक है, ठीक है,
ये क्योंकि बार बार बारिश हो रही है, भी एक एक बार होकर खत्म हो जाए तो उसका सर्वे होकर उसकी राहत की राशि तय हो जाए और राशि बढ़ जाए, वो ये मेरा कहने का मतलब इससे है।
हाँ, हम्म हम्म
प्रोसेस चालू है, जैसे सब राज्यों ने अपनी गिरदावरी करा ली है, अपना सर्वे कराया है, सर्वे के हिसाब से नुकसान का आकलन किया है।
हम्म हम्म
स्वयं प्रधानमंत्री जी ने 25 तारीख को सारे राज्यों के चीफ सेक्रेटरी से इस पर चर्चा की है और फिर रिवाइज लॉस निकाला है कि कितना लॉस है। जैसे आप बता रहे हैं 600 लाख आ, आ, ये, आ, ये मिलियन हेक्टेयर भूमि का पर जो
जी, और ये आप सब जानते हैं कि अभी तक के उपलब्ध आंकड़े इनसे कहीं ज्यादा हो सकता है, इनसे कहीं तो अभी तक के उपलब्ध, बिल्कुल सही बात है, तो सरकारों के ही माध्यम से, उनकी एजेंसीज के माध्यम से आंकड़े आएँगे।
इससे ज्यादा हो सकता है, बिल्कुल ठीक। ये उसके इसके लिए लेकिन इसके लिए केंद्र ने हर राज्य में दो दो केंद्रीय मंत्रियों को भेजकर इसका मुआयना कराया और उनके संबंधित मुख्यमंत्रियों के साथ, अधिकारियों के साथ और स्थानों पर जाकर ये मुआयना शुरू हो गया। जैसे कल अरुण जेटली राजस्थान गए, कल हरियाणा में रामविलास पासवान और संजीव बालियान जा रहे हैं। इस प्रकार सब राज्यों में केंद्र के दो दो मंत्री जाकर इसका आकलन कर रहे हैं कि केंद्र की कितनी इसमें राहत राशि दी जाए। केंद्र ने राहत राशि के लिए किसी को मना नहीं किया। दूसरी बात, स्थानीय स्तर पर जो एसडीआरएफ का फंड होता है, स्टेट का स्टेट का जो एसडीआरएफ फंड है, उस एसडीआरएफ से भी वो लोग, जिसमें कि 75 परसेंट केंद्र का होता है 25 परसेंट राज्य का होता है, एसडीआरएफ सब राज्यों के पास रिजर्व होता है।
हम्म।
और जैसे उत्तर प्रदेश ने 200 करोड़ की राहत की घोषणा कर दी, हरियाणा 100 करोड़ की घोषणा कर रहा है, इस प्रकार ये तुरंत इनको मुआवजा दिया जा सके, किसानों को इसकी भरपाई हो सके। जो बात आप आगे की महंगाई की या अनुपलब्धता की है उस पर किस तरह से कंट्रोल किया जा सके। जैसे आलोक जी ने बताया कि चार चार मिलियन टन,
नहीं नहीं, देखिए इसलिए एक एक एक, एक मिनट, मैं मेरे पास एक कागज है, इस पर लिखा हुआ है स्टेट ऑफ डैमेज, यानी कि जो राज्य हैं, और अंग्रेजी ऐसी लिखी गई कि इसका दोनों मतलब निकलता है, राज्य भी और स्तर भी नुकसान का। अब उसमें अगर आप एक चीज देखिए तो इसमें बड़ा स्पष्टता लिखा है कि ज्यादातर मध्य प्रदेश और पंजाब के इलाकों की तस्वीर है, उसमें लिखा हुआ है फ्रूट एंड वेजिटेबल फार्मर्स, यानी कि फलों के और सब्जियों के जो किसान हैं, उन्होंने भी इन इलाकों में बहुत बड़े स्तर पर नुकसान हासिल किया है। प्रवीण झा और मैं इस बात को जानते हैं क्योंकि ये सारा सामान का एक तरह से मूवमेंट होता है, बार बार हम आलोक जी मौजूद हैं, उन, उन थ्योरीज में आज नहीं जाएंगे, लेकिन ये बहुत इन, बहुत तेजी से अनिल जैन इन्फ्लेशनरी हो सकते हैं, महंगाई शुदा हो सकते हैं इनका मूवमेंट। फिर मैं अखिलेश प्रताप सिंह के पास आऊंगा।
नहीं ये बात आपकी से,
जी
अभिज्ञान जी ये बात सही है कि इस तरह से जो फल और सब्जी दो चीज ऐसी हैं इनमें, क्योंकि इनकी बहुत, इनकी सेल्फ लाइफ बहुत ज्यादा नहीं होती है, इन चीजों को बहुत पहले से स्टोर करके भी उतना नहीं रखा जा सकता है।
हम्म जी बिल्कुल। हम्म
इनका जो तुरंत नुकसान होता है उसका तुरंत प्रभाव मार्केट पर पड़ता है। जितना डिमांड है उतनी सप्लाई नहीं होती, इसलिए महंगी होंगी ही होंगी, इसमें किसी का नियंत्रण नहीं हो सकता। दूसरा क्या है कि इनको बहुत जगह से इंपोर्ट कर कर इनको आप इनको रिप्लेनिश नहीं कर सकते।
हम्म
तीसरी बात क्या है कि जैसा प्रवीण जी ने कहा कि इसके डिस्ट्रीब्यूशन की, या आलोक जी ने कहा कि इसके डिस्ट्रीब्यूशन की ठीक व्यवस्था राज्य और केंद्र मिलकर करें, इस बात पर जो केंद्रीय मंत्री गए हैं इन बातों की बात करने के लिए कि इनकी किस तरह से व्यवस्था तुरंत की तुरंत इमरजेंसी बेसिस पर ठीक प्रकार से हो, जिससे कम से कम उपभोक्ताओं को चीजें कम दाम पर मिल जाए।
ठीक है, मैं आऊंगा, मैं फिर मैं फिर एक, एक और पॉइंट पर आऊंगा। मैं अखिलेश प्रताप जी को आपके, मैं मानता हूं केंद्रीय मंत्रियों को जाने की जरूरत है, बहुत गंभीर स्थिति है, लेकिन साथ में जो सरकारी सिस्टम है आकलन का, आलोक सिन्हा से बेहतर कौन जानता है, वो इतना समय लेता है। जैसे पिछली बार मुझे याद है हमारे रिपोर्टर जो है संजीव बालियान आपके मंत्री गए थे बुंदेलखंड। अब बुंदेलखंड का पूरा इतिहास है, मैंने भी उसके गांव देहात का बहुत यात्रा की है। अब वो बार बार वही समस्याएं आती हैं, फिर बार बार आकलन होते हैं। यहाँ पर राज्य केंद्र दोनों की सरकारों की समस्या, उसमें वक्त इतना लगता है कि जब तक वो आकलन, आप आकलन करके अपने आंकड़े तैयार करते हैं मुआवजे के लिए, दूसरी बारिश आ जाती है। तो सबसे बड़ी समस्या तो ये। अखिलेश प्रताप सिंह, कोई सुझाव कांग्रेस पार्टी की तरफ से?
देखिए, थोड़ा विज्ञान जी समय दीजिएगा, हालांकि मुंह पे तारीफ नहीं की जानी चाहिए, लेकिन मैं आपकी और आपके चैनल की तारीफ इसलिए कर दे रहा हूं कि बासठ परसेंट लोग किसानी पे जीविका जीते हैं, लेकिन उसकी चर्चा कहीं उनके तकलीफ की नहीं होती।
जी जी बिल्कुल लीजिए। हम्म
एक परसेंट आदमी शेयर होल्डर होता है, उसकी चर्चा होती है, कुछ परसेंट इंडस्ट्री की होती है, इतना पूरा मीडिया ये कवर किए होते हैं। लेकिन जो इन्फ्लेशन, जो महंगाई घटती बढ़ती इमीडिएट है, वो खेती आधारित उपजों के कारण होती है।
जी।
दूसरी बात, अभी जो बहस हो रही थी, जब हमारे घर में थाली बनती है तो रोटी और चावल का दो से तीन गुना ज्यादा और आइटमों पे खर्चे होते हैं, और वो भी कृषि प्रोडक्ट है, और वो इन्फ्लेशन सबसे ज्यादा प्रभावित करते हैं।
जी। हम्म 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 हम्म
ये एक महीने में तीन बार जो ये बारिश ओले का प्रकोप हुआ है, हम थोड़ा आलोक सिन्हा जी से डिफर करते हैं।
हम्म हम्म
दलहन और तेलहन में इन्होंने पांच परसेंट आंका है।
हम्म
मेरा अपना मानना, हम खुद खेती करते हैं, मिनिमम पच्चीस परसेंट का नुकसान हो, डिफरेंस होगा मिनिमम, क्योंकि वो बड़ी नाजुक फसल होती है।
हम्म हम्म
ये फसल जो रबी की होती है, इसमें अगर बारिश थोड़ी हो तो गनीमत होती है, बारिश ज्यादा हो और हवा चल गई अगर, तो वो सब गिर जाता है, वो फिर खड़ी नहीं होती वो डंठल उसकी, चाहे गेहूं की हो, चाहे अरहर की हो, चाहे सरसों की हो, चाहे लाही जो भी हो, तो वो वो सड़ जाता है।
हम्म हम्म हाँ बिल्कुल सही पॉइंट रखा आपने। हाँ बिल्कुल सही पॉइंट है। मैं इस पर आने वाला था क्योंकि मेरी सबसे बड़ी प्रॉब्लम सरकारों के साथ है, राज्य और केंद्र दोनों, या आकलन के सरकारी तरीकों से।
और वो जो उग, जो उगता भी है,
जी हाँ बोलिए अखिलेश जी।
जो जो फिर उसके बाद जब ये आलू है, आलू में अगर जो इसको घोआ बोलते हैं, जिसके बीच में आलू होता है, उसके ऊपर तक यदि पानी आ गया तो वो सड़ जाएगा और वो मिट्टी हार्ड हो जाएगी, वो बड़ ब्यास नहीं कर पाएगा, तो वो बेकार हो जाएगा, जितने पे है वो खराब हो जाएगा, वो वो अभी पका है नहीं तो वो बाद में सड़ जाएगा।
हम्म
तो ये सब चीजें जो हमारी सेकेंडरी आइटम है, गेहूं चावल तो आप स्टोर कर रखे हैं, लेकिन ये जो कैश क्रॉप जिसको हम बोलते हैं, ये बहुत बम्पर लॉस हुआ है।
हम्म हम्म
और ये लॉस, एक चीज हम जानना चाहेंगे, हमारे भाजपा के साथी ने बार बार एक शब्द प्रयोग किया कि राहत राशि तय हो जाए, तो ये अगर ये बता दें वो राहत राशि जो आपदा राहत प्रबंधन शासनादेश के तहत है पर हेक्टेयर, क्या उसमें कुछ और अपने तरफ से दे रहे हैं कि उतनी ही तय होने की बात कर रहे हैं, या किस राहत राशि की तय होने की बात कर रहे हैं?
हम्म।